हालो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे कॉंजनाइटिल हार्ट डिजीज पर यानि बच्चों में जो जनमजात विकार होते हैं उनके उपर बच्चों की हार्ट में जनमजात विकारों का मतलब है हार्ट में एक एबनॉर्मल छेद रह जाना ये हार्ट के छेद different different भिन भिन प्रकार के होते हैं कुछ बच्चे जिन में हार्ट में छेद होता है उनमें blue पढ़ने की यानि नीला पढ़ने की tendency होती है उनके होट और नाखून यानि उंगलियों के सिरे abnormally blue और नीले पढ़ते हैं और कुछ बच्चे जिनमें जनमजाद छेद होते हैं हार्ट के अंदर वो नीले नहीं पढ़ते हैं लेकिन उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो सकती है उनकी सांस तेज चल सकती है या उन्हें सांस लेने में तकलीफ हो सकती है तो ये दोनों तरीके के हार्ट के छेद जिनमें नीला पढ़ना या सिर्फ सांस की तकलीफ होना नीला ना पढ़ना बच्चे में हो सकते हैं तो माबाप इस बात का ध्यान रखें कि ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान या रोते समय अगर जनमजाच शिशु को नीला पढ़ने की समस्या हो रही है या सांस लेने में अच्यदिक तकलीफ हो रही है और उसको सिंकपी या भियोशी छा रही है तो ये बच्चे में जनमजाच हाट में छेद के लक्षन हो सकते हैं